नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी पुस्तक अर्थशास्त्र में सांख्यिकी के पाँचवें अध्याय केंद्रीय प्रवृत्ति के माप शुरू करने जा रहे हैं। बच्चों, इससे पहले के अध्यायों में आपने सांख्यिकी की कई विधियों को सीखा, जैसे कि प्रस्तुतिकरण की विधियाँ, जिनमें ग्राफ बनाना, चित्र बनाना, दंड आरेख, वृत्त आरेख, ऐसे कुछ विधियों के द्वारा आपने आंकड़ों के संकलन के पश्चात उनको प्रस्तुत करना सीखा। आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण हो जाने के बाद सांख्यिकी की प्रक्रिया में एक बहुत महत्वपूर्ण चरण आता है, उनका विश्लेषण करना, आंकड़ों से जानकारियाँ प्राप्त करना, और वो भी जितना संक्षिप्त हो सके उतने संक्षिप्त रूप में। इस चरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं केंद्रीय प्रवृत्ति के माप। जैसा कि इनके नाम से हम समझ सकते हैं, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप हमें आंकड़ों के केंद्र की ओर ले जाते हैं, अर्थात ये हमें यह बताने की कोशिश करते हैं कि हमारे आंकड़ों के मध्य मान या उनके औसत मान या बिंदु क्या है। इसलिए हम केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों को औसत माप भी कहते हैं, यानी इन्हें हम एवरेज भी कहते हैं। केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों में तीन सर्वाधिक उपयोग किए जाने वाले माप हैं, समांतर माध्य, माध्यिका व बहुलक। इस अध्याय में हम एक-एक करके इन तीनों मापों को गणना करना सीखेंगे, इनके अंदर आने वाली विभिन्न विधियों की एक-एक करके हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं और सबसे पहले माप अर्थात समांतर माध्य की बात करते हैं। बच्चों, समांतर माध्य सबसे ज्यादा उपयोग किया जाने वाला केंद्रीय प्रवृत्ति का माप है। हम कई बार आम जीवन में भी इसका उपयोग कर देते हैं। हम इसे औसत के नाम से सामान्यतः जानते हैं। हम कई बार अपने जीवन की कई राशियों या कई मूल्यों की गणना में औसत शब्द का उपयोग करते हैं। वह औसत ही समांतर माध्य कहलाता है। आइए समांतर माध्य की गणना पर चर्चा करें। समांतर माध्य की यदि सबसे सरल गणना विधि की बात की जाए तो सरलतम शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि जिन मूल्यों का भी हमें माध्य अर्थात औसत निकालना है, हम उन सभी को जोड़कर उनकी कुल संख्या से यदि विभाजित करें तो हमें औसत प्राप्त हो जाएगा। प्रतीकात्मक रूप में यदि हम समांतर माध्य निकालने के लिए कुछ मूल्यों को लेते हैं तो उन मूल्यों को हम इस प्रकार x1, x2, x3 आदि नाम देते हैं। सबसे पहले मान लीजिए इस प्रकार हमारे पास n मदें हैं। अब यदि हम इन सभी n मदों का औसत यानी माध्य निकालना चाहते हैं तो हम इन सभी मदों को जोड़कर फिर मदों की कुल संख्या अर्थात n से विभाजित करेंगे। इस तरह हमें माध्य प्राप्त होगा जिसका प्रतीक यानी सिंबल x बार कहलाता है, अर्थात हम माध्य को x बार से निर्देशित करते हैं। तो यह माध्य की गणना का सरलतम और आधारभूत तरीका है जिसमें आप सभी मदों को जोड़कर उनकी संख्या से उस जोड़ को विभाजित कर देते हैं। लेकिन यदि हम प्रश्नों की बात करें तो आपको इस तरह के सरल प्रश्न कम ही देखने को मिलेंगे। प्रश्नों में आपको कई सारे आंकड़े देखने को मिलेंगे जिनकी आपको हो सकता है आवृत्तियाँ देखने को मिले। इस प्रकार के विभिन्न प्रश्नों में किस प्रकार हम सरल तरीके से माध्य की गणना कर सकते हैं, इसे हम अभी देखेंगे। इसके लिए इस सरलतम आधारभूत तरीके का इस्तेमाल करके ही कुछ मेथड या विधियाँ या फॉर्मूले बनाए गए हैं। हम एक एक करके इन फॉर्मूलों यानी इन सूत्रों पर चर्चा करेंगे। आइए इस सरलतम विधि को पहले एक उदाहरण के ज़रिए हम समझते हैं, फिर हम आगे देखेंगे कि प्रश्नों में इनका किस प्रकार उपयोग किया जाता है। मान लीजिए हमें छह परिवारों की मासिक आय दी गई है, जो कि 1600, 1500, 1400, 1525, 1625 व 1630 है। जैसा कि हमने अभी सीखा, इनका माध्य ज्ञात करने के लिए हम इन सभी को जोड़ेंगे और परिवारों की कुल संख्या छह है तो हम उस जोड़ को छह से विभाजित करेंगे। इस प्रकार हमें प्राप्त होगा एक रुपए। यह इन सभी परिवारों की औसत आय यानी एवरेज इनकम कही जाएगी। तो बच्चों, अब आप माध्य का ये आधारभूत तरीका तो समझ गए होंगे कि माध्य अर्थात मदों का योग और उसको फिर मदों की संख्या से भाग देना। अब प्रश्नों के अनुसार जब आप प्रश्न देखेंगे तो आपको विभिन्न प्रकार के आंकड़े मिलेंगे। कुछ आंकड़ों में आपको आवृत्तियाँ मिलेंगी, कुछ में नहीं मिलेंगी। तो अब आइए हम देखते हैं कि विभिन्न प्रश्नों में हम किस प्रकार अलग-अलग सूत्रों का उपयोग करके माध्य की गणना कर सकते हैं। एक बात लेकिन आप ध्यान रखें कि सूत्र चाहे जो भी हो, माध्य का आधार यही है कि आप मदों को जोड़ेंगे और उसे मदों की संख्या से विभाजित करेंगे। जब हम प्रश्नों को देखेंगे तो हमें सामान्यतः दो प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे। एक प्रश्न ऐसे जहाँ हमें असमूहित आंकड़े मिलेंगे व दूसरे जहाँ हमें समूहित आंकड़े मिलेंगे। असमूहित आंकड़े यानी ऐसे आंकड़े जहाँ आंकड़ों को समूह बनाकर, ग्रुप बनाकर नहीं रखा गया है, बल्कि हर मद को व्यक्तिगत रूप से अलग-अलग लिखा गया है। ऐसे आंकड़ों में सबसे पहली विधि प्रत्यक्ष विधि कहलाती है और यही विधि हमने अभी देखी, यानी हमने माध्य निकालने का जो सरलतम तरीका देखा उसे दरअसल प्रत्यक्ष विधि कहा जाता है। प्रत्यक्ष विधि के द्वारा समांतर माध्य निकालने के लिए हम किसी भी श्रृंखला के सभी प्रेक्षणों को योग करके उसे प्रेक्षणों की कुल संख्याओं से विभाजित कर देते हैं। तो मैं आशा करता हूं आपको प्रत्यक्ष विधि तो समझ आ गई होगी। यदि फिर से एक उदाहरण को देखें तो यहाँ हमारे पास एक कक्षा के छात्रों के अर्थशास्त्र में प्राप्त अंक दिए गए हैं।
पाँच छात्रों के अंक हैं, इन सभी अंकों को आप जोड़ें और इसे पाँच से विभाजित करें तो आपको माध्य प्राप्त होगा। तो बच्चों, हमने दो उदाहरण लेकर इसी विधि को इसलिए समझाया और मैं फिर से बताऊँ कि यह सबसे आधारभूत तरीका है। आप इसे हमेशा ध्यान रखें कि माध्य निकालने के लिए आप सभी मदों या प्रेक्षणों को जोड़कर उनकी संख्या से विभाजित करेंगे। इस विधि को हम असमूहित आंकड़ों की प्रत्यक्ष विधि के नाम से जानते हैं। इसके बाद दूसरी विधि है कल्पित माध्य विधि। बच्चों, कल्पित माध्य विधि का उपयोग तब किया जाता है जब हमारे पास प्रश्न में दिए गए आंकड़े या मदें बड़ी संख्याओं में हो या उनकी संख्या बहुत ज्यादा हो, जिन्हें सीधे तौर पर जोड़ने में हमें मुश्किल आ सकती है। तो अपनी गणना की समस्या को सुलझाने के लिए हम एक तरह का शॉर्टकट या लघु विधि अपनाते हैं। इसे हम कल्पित माध्य विधि कहते हैं। इस विधि में हम दिए गए आंकड़ों में से किसी भी मद या प्रेक्षण को स्वयं माध्य मान लेते हैं। हम कल्पना कर लेते हैं कि वह माध्य है। फिर उस कल्पित माध्य की सहायता से हम माध्य की गणना करते हैं। इसके लिए हम इस सूत्र का उपयोग करेंगे। इस सूत्र में x बार यानी माध्य a प्लस सिग्मा डी बटे एन के द्वारा निकाला जाता है। A हमारा कल्पित माध्य है, जैसा कि यहां पर दिया गया है। A वह मद होगा जिसे हमने माना है कि वह माध्य है। इसके पश्चात हम इस कल्पित माध्य में से सभी आंकड़ों को घटाकर हम d यानी डेविएशन यानी अंतर ज्ञात करेंगे और फिर सभी अंतरों का योग करेंगे, जिसे हम सिग्मा डी बोलेंगे। सिग्मा अर्थात योग, ये जो सिंबल या प्रतीक है यह सिग्मा कहलाता है, इसे हम योग का प्रतीक कहते हैं। तो सिग्मा डी यानी व्यक्तिगत प्रेक्षणों से कल्पित माध्यों का विचलन निकालकर किया गया योग। आइए अब इस विधि को और इस सूत्र को भी एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। हमारे पास कुछ परिवारों की आय का आंकड़ा दिया गया है। ये सभी परिवारों की आय है। हमने इनमें से इसको माध्य कल्पित कर लिया है। आप अपने पूरे आंकड़ों के समूह में से किसी को भी माध्य की कल्पना कर सकते हैं, किसी को भी माध्य मान सकते हैं, चाहे वो पहला आंकड़ा हो या मध्य का आंकड़ा। जिस भी आंकड़े को हम कल्पित माध्य मानेंगे वह ए अर्थात कल्पित माध्य कहलाएगा। इसके बाद आप सभी आंकड़ों में से, सभी मदों में से कल्पित माध्य को घटाएंगे, जैसा कि यहां पर दिया गया है। X हमारे प्रेक्षण है, इन सभी प्रेक्षणों में से हमें अपने कल्पित माध्य यानी साढ़े आठ सौ को घटाना है और इस प्रकार ये राशियां हमें प्राप्त होंगी। फिर हमें इन सभी विचलनों का यानी अंतरों का सिग्मा यानी योग करना है, जैसा कि हमने यहाँ पर किया, और इनका योग करके हमें 2660 रुपए की राशि प्राप्त हुई। अब हम सीधा इसे सूत्र में डालेंगे, जैसा कि हमने पीछे देखा। इस विधि में माध्य निकालने का सूत्र है a प्लस सिग्मा डी बटे एन।
हमारा ए यानी कल्पित माध्य साढ़े आठ सौ था। डी के कॉलम का जो योग आया वह 2660 आया और फिर इसे हमने 10 से विभाजित कर दिया। इस प्रकार हमें औसत आय की राशि प्राप्त हुई 1116 रुपए की। तो यह थी दूसरी विधि जिसमें हमने कल्पना करके माध्य स्वयं लिया और फिर उस कल्पित माध्य से सभी प्रेक्षणों को घटाकर हमने उनका योग करके सूत्र में रखकर माध्य ज्ञात किया। इसके पश्चात आती है तीसरी विधि, जो कि है पद विचलन विधि। बच्चों, इस विधि का भी उद्देश्य यही है कि आपकी गणना को सरल बनाया जाए। ये विधियाँ तभी उपयोग में आती हैं जब हमारे पास जो प्रश्न या जो आंकड़े हैं, उनकी संख्याएँ थोड़ी बड़ी या उनका योग थोड़ा मुश्किल हो। ऐसे में हम या तो कल्पित माध्य विधि या उससे भी एक कदम आगे बढ़कर पद विचलन विधि का इस्तेमाल कर सकते हैं। पद विचलन विधि में जैसे हमने पिछली विधि में अंतर या विचलन निकाले या डी का कॉलम बनाया, वो कॉलम बनाने के बाद यदि हमें लगता है कि ये सभी संख्याएँ किसी एक कॉमन वैल्यू से या समापवर्तक से विभाजित हो सके तो हम उनसे विभाजित करके उन आंकड़ों को या उन पदों को और छोटा कर लेते हैं, ताकि उन्हें जोड़ना और सरल हो जाए। इसके पश्चात हम माध्य के सूत्र में डाल देते हैं। इस विधि में माध्य का सूत्र है ये, जहाँ पर हम a प्लस सिग्मा डी बटे एन, जैसा कि हमने पिछली विधि में किया था, लगभग उसी प्रकार का सूत्र बनाते हैं। सिर्फ़ इस बार हम d को d डैश का नाम दे देते हैं और साथ में इसे c से गुणा करते हैं। C समापवर्तक या वो कॉमन वैल्यू कहलाता है। आइए इस सूत्र को भी एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। जैसा कि हमारा पिछला उदाहरण था, उसी में हमने देखा था कि हमने ये डी का कॉलम बनाया। अब यदि हम देखें यहाँ पर तो ये सभी मदें 10 से आसानी से विभाजित हो जाएँगी। ये सभी 10 के गुणक हैं। तो क्यों ना हम इनको 10 से विभाजित कर दें ताकि ये संख्याएँ और छोटी हो जाएँ और इनको जोड़ना थोड़ा सा और सरल हो जाए। तो इसलिए हमने d के इस कॉलम को 10 से विभाजित किया और इस कॉलम का नाम रखा d डैश। विभाजित करने के बाद प्राप्त हुई राशियों को हमने जोड़ा और फिर सीधा इसे सूत्र में डाल दिया। सूत्र है a plus sigma D dash, यानी इस कॉलम का योग, और इसे फिर n यानी कुल प्रेक्षणों की संख्या से विभाजित किया। इसके पश्चात हमने गुणा किया c से। C हमारा समापवर्तक यानी वह कॉमन वैल्यू है। जैसे यहाँ पर 10 से हमने सबको विभाजित किया था तो 10 हमारा वो कॉमन वैल्यू है, उससे हमने इन सबको गुणा किया और फिर से हमें उत्तर वही प्राप्त हुआ क्योंकि हमारा आंकड़ा वही था। तो यह हमें यह भी दर्शाता है कि आप सूत्र या विधि कोई भी लगाएँ, यदि आप एक आंकड़े का माध्य निकालते हैं तो माध्य तो वही आएगा। अब आपके ऊपर है कि आप अपनी गणना को सरल बनाने के लिए अपनी योग्यता अनुसार कौन सी विधि का उपयोग करना चाहते हैं, चाहे वो प्रत्यक्ष विधि हो जिसमें आप सीधा सभी मदों को जोड़ देते हैं, या वो कल्पित माध्य विधि हो जिसमें आप पहले कल्पना करके उस कल्पित माध्य को सभी मदों से घटाकर प्राप्त राशियों को योग करते हैं और फिर सूत्र में डालते हैं, या वो पद विचलन विधि हो जहाँ पर आप इन विचलनों को भी और छोटा बनाकर फिर उसे सूत्र में डालते हैं। आप विधियाँ कोई भी लगाएँ, आपका उत्तर वही आएगा। असमूहित आंकड़ों को भी आप एक बार और समझ लें। इस प्रकार के आंकड़े असमूहित आंकड़े कहलाते हैं क्योंकि इसमें हर मद या प्रेक्षण अलग है। हमने समूह नहीं बनाए, हमने ऐसा नहीं बोला कि 800 से 1000 की आय वाले सारे परिवार एक जगह लिख दिए जाएँ, 1000 से 1200 की आय वाले सभी परिवार एक जगह लिख दी जाएँ। इस तरह हमने समूह नहीं बनाए, बल्कि हमने सभी आयों को अलग-अलग यहाँ पर लिखा है। तो इस तरह के आंकड़े असमूहित आंकड़े कहलाते हैं और इसकी हमने अभी तीन विधियाँ देखी हैं। आइए अब हम बात करते हैं समूहित आंकड़ों की, जहाँ पर हमें आंकड़े समूह बनाकर दिए जाएँ। बच्चों, समूहित आंकड़ों में भी आपकी विधियाँ वही रहती हैं, सूत्र लगभग वही रहते हैं, सिर्फ एक चीज का अंतर यहाँ पर आता है कि इन आंकड़ों में आपको प्रेक्षण समूहों में दिए जाते हैं, तो आप पहले हर समूह का मध्य बिंदु यानी मिड पॉइंट ज्ञात करते हैं। आइए समूहित आंकड़ों का सबसे पहला विधि देखते हैं, जो कि फिर से प्रत्यक्ष विधि ही है, लेकिन इस बार एक बात का और ध्यान रखना है हमें, क्योंकि आंकड़ों का हमने समूह बना दिया है तो इस बार हमें आंकड़ों की या मदों की आवृत्ति भी यानी फ्रीक्वेंसी भी दी जाएगी। तो इसके सभी प्रश्नों में फ्रीक्वेंसी यानी एफ अक्षर का इस्तेमाल किया जाएगा और प्रत्यक्ष विधि में माध्य का फॉर्मूला जो मिलेगा वो होगा सिग्मा एफ एक्स बटे सिग्मा एन। यदि आप इसे असमूहित आंकड़ों के प्रत्यक्ष विधि के सूत्र से तुलना करें तो आप पाएँगे कि असमूहित आंकड़ों में सूत्र था सिग्मा एक्स बटे एन, यानी सभी मदों को जोड़कर एन यानी मदों की संख्या से विभाजित करें। यहाँ जो सूत्र है वो लगभग वही है, सिर्फ एन को एन लिखने की जगह हमने सिग्मा एफ लिखा है, क्योंकि इस बार मदों की संख्या हमें आवृत्तियों को जोड़कर प्राप्त होगी और सभी मदों को सीधा जोड़ने की जगह हमने यह देखा कि उस समूह में इतने लोग हैं तो उस समूह के मध्य बिंदु को आवृत्तियों से पहले गुणा करें, फिर सभी उत्पादों का यानी आवृत्तियों यानी एफ और एक्स को गुणा करके जो उत्पाद प्राप्त हुए उन सभी को जोड़कर फिर हम विभाजित करेंगे। तो यानी अभी भी हमें ऊपर वही करना है, हमें सभी मदों को जोड़ना है और नीचे उनकी कुल संख्या से विभाजित करना है।
सिर्फ इस तरीके का प्रस्तुतिकरण बदल गया है, सिर्फ इस बार हमने लिखने का तरीका बदल दिया है। हमने सूत्र रखा है सिग्मा एफ एक्स बटे सिग्मा एफ, क्योंकि आंकड़े समूहित आंकड़े हैं, इसमें हमें समूह दिए जाएंगे, हमें उनकी फ्रीक्वेंसी दी जाएगी। आइए इसे भी एक उदाहरण से समझते हैं। एक आवासीय कॉलोनी में भूखंड केवल तीन आकारों में मिलते हैं, 100 वर्ग मीटर, 200 वर्ग मीटर व 300 वर्ग मीटर, तथा भूखंडों की संख्या क्रमशः 200, 50 व 10 है। इस प्रकार के आंकड़े का यदि हम माध्य निकालना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि हमारे जो मदे हैं उनकी हमें सामने फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति दी गई है। यदि इस उदाहरण को देखें तो 100 वर्ग मीटर वाले कितने भूखंड हैं? 200, यानी ऐसे 200 भूखंड या जमीन के टुकड़े हैं जिनका आकार 100 मीटर का है। तो इन 100 वर्ग मीटर के 200 भूखंडों को 200 बार लिखने की जगह हमने सामने सीधा इनको 200 आवृत्ति के रूप में लिखकर दिखा दिया। इसी प्रकार 200 वर्ग मीटर वाले 50 और 300 वर्ग मीटर वाले 10 हैं। तो हमारे पास दो कॉलम है, जबकि यदि आप ध्यान दें तो असमूहित आंकड़ों में आपके पास एक कॉलम होता है। यहाँ पर हमारे पास x और f के कॉलम है। सबसे पहले हम इन दोनों को गुणा करेंगे, जैसे कि 100 गुणा 200 20,000, फिर 10,000 और फिर यहाँ 3,000। इसके बाद हम इसे सूत्र में डालेंगे जो कि है सिग्मा एफ एक्स बटे सिग्मा एफ, यानी एफ एक्स के कॉलम का योग यानी सिग्मा और एफ के कॉलम का योग यानी सिग्मा, क्योंकि इस बार हमारे प्रेक्षणों की कुल संख्या हमें गिनकर नहीं बल्कि एफ को जोड़कर प्राप्त होगी। टोटल कितने भूखंड हैं यहाँ पर? 200 इस प्रकार के, 50 इस प्रकार के और 10 इस प्रकार के, तो इनकी कुल संख्या हो गई 260। तो हम इस योग को 260 से विभाजित करके अपने माध्य की राशि जो कि 126.92 वर्ग मीटर है यह प्राप्त करेंगे। तो यह था प्रत्यक्ष विधि द्वारा समूहित आंकड़ों के लिए माध्य का परिकलन। अब आइए आगे बात करते हैं कल्पित माध्य विधि और पद विचलन विधि की। जैसा कि आप देखेंगे इनके सूत्र काफी मिलते जुलते हैं, सिर्फ फर्क यहाँ पर एफ का आ गया है, क्योंकि समूहित आंकड़े होने के कारण हमें मदों की संख्या फ्रीक्वेंसी यानी आवर्त के रूप में दी गई है। यहाँ पर कल्पित माध्य विधि में A plus sigma F D बटे सिग्मा एफ व पद विचलन विधि में A plus sigma F D dash बटे सिग्मा एफ गुणा सी का सूत्र हम इस्तेमाल करेंगे। आप देख पा रहे होंगे कि यह सूत्र लगभग वही है, सिर्फ एफ का फर्क है यहाँ पर। आइए अब आगे बढ़ते हैं और समूहित आंकड़ों के एक प्रकार पर चर्चा करते हैं। हमें समूहित आंकड़े कई बार सतत श्रृंखला के रूप में मिलते हैं। जैसा मैंने कहा था, कई बार हमें इनके वर्ग बनाकर दिए जाते हैं कि इतने से इतने के बीच के आंकड़े इतने हैं, तो हमें इस प्रकार वर्ग बनाकर आवृत्ति के साथ आंकड़े दिए जाते हैं। ऐसे आंकड़ों को हम सतत श्रृंखला के रूप में जानते हैं। सतत श्रृंखला में भी माध्य की गणना लगभग वैसे ही है जैसे हमने पहले देखी है। तो आइए इसको तुरंत उदाहरणों की सहायता से समझते हैं।
हमारे उदाहरण में हमें कुछ छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का आंकड़ा दिया गया है, लेकिन इस बार इन अंकों को हमने इस प्रकार के वर्ग बना दिए, यानी शून्य से दस, दस से बीस, बीस से तीस, इस तरह से वर्ग बनाकर सामने उनकी आवृत्तियाँ लिख दी। अब इस प्रकार के आंकड़ों में जहाँ हमें वर्ग दिए जाएँगे, यहाँ हमें इन वर्गों का मध्य बिंदु ज्ञात करना होगा, जैसा कि मैंने कुछ देर पहले भी कहा था। मध्य बिंदु वर्गों के दोनों आंकड़ों को या मदों को जोड़कर दो से विभाजित करके प्राप्त होता है। जैसे कि शून्य और दस को जोड़ा दस प्राप्त हुआ, दस को दो से विभाजित किया तो पांच प्राप्त हुआ, यानी पांच शून्य और दस के बिल्कुल मध्य का बिंदु है। इसी प्रकार दस और बीस को जोड़ा तीस प्राप्त हुआ, तीस को दो से विभाजित करके मध्य बिंदु पंद्रह प्राप्त हुआ। तो इस प्रकार हम सभी वर्गों के मध्य बिंदु प्राप्त करेंगे। एक बार मध्य बिंदु प्राप्त होने के बाद यह पिछले तरीके के प्रश्नों के प्रकार ही बन जाएगा, जहाँ आपके पास एक तरफ F व दूसरी तरफ मिड पॉइंट का एक कॉलम बनेगा, जैसे कि पहले X का एक कॉलम हुआ करता था। अब इसके बाद आपको वही करना है जो आपने पहले किया। यदि आप प्रत्यक्ष विधि लगाते हैं तो आपको जैसे आपने F और X को गुणा किया था, अब आपको F और M को गुणा करना है। जैसे कि पांच और पांच को गुणा करके पच्चीस, बारह और पंद्रह को गुणा करके एक सौ अस्सी। तो इस प्रकार F और M को गुणा करके हमें एफ एम का कॉलम प्राप्त होगा। तो यदि हम प्रत्यक्ष विधि का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम एफ एम के कॉलम का योग लेकर उसे F के कॉलम के योग से विभाजित करेंगे। इस उदाहरण में एफ एम के कॉलम का योग है दो हज़ार एक सौ दस, जबकि F के कॉलम का योग है सत्तर। इन दोनों को विभाजित करके यहाँ हमें प्राप्त हो जाएगा अपना माध्य। तो आप देखेंगे सूत्र बिल्कुल वही है, सिर्फ x की जगह यहाँ पर अब m ने ले ली है। इसी प्रकार यदि हम कल्पित माध्य या पदविचलन विधि का इस्तेमाल करें तो उसमें भी हमें वही करना है। हम अपने मध्य बिंदुओं में से, जैसा कि हम पहले x में करते थे, यहाँ पर अब मध्य बिंदुओं में से किसी को कल्पित माध्य ले लेंगे, जैसा कि हमने पैंतीस को लिया है। ये हमारा a बन गया। अब हम इन सभी प्रेक्षणों में से इसे घटाएंगे। यदि हम पांच में से पैंतीस को घटाएं तो हमें क्या प्राप्त होगा? तीस, माइनस में तीस। यदि हम पंद्रह में से पैंतीस को घटाएं तो हमें क्या प्राप्त होगा? माइनस में बीस। तो इस प्रकार हमें d का एक कॉलम प्राप्त होगा। यहां हमने सीधा पद विचलन विधि को लगाकर दिखाया है, जिसमें हमने d प्राप्त करने के बाद उसे समापवर्तक यानी कॉमन वैल्यू दस से डिवाइड कर दिया है। तो पांच में से पैंतीस घटाने के बाद माइनस तीस प्राप्त हुआ, उसे दस से विभाजित करने के बाद माइनस तीन प्राप्त हुआ। इसी प्रकार पंद्रह में से पैंतीस को घटाने के बाद माइनस बीस प्राप्त हुआ, उसे दस से विभाजित करने के बाद माइनस दो प्राप्त हुआ। इस प्रकार हमें d डैश का कॉलम मिल गया। अब यहां पर हम d डैश के कॉलम को फिर f से गुणा करेंगे, यानी आवर्ती और d डैश, पांच और माइनस तीन गुणा करके माइनस पंद्रह, बारह और माइनस दो गुणा करके माइनस चौबीस। इस प्रकार यह पूरा कॉलम हमें प्राप्त होगा।
फिर अंत में इस कॉलम का योग व आवर्त के कॉलम का योग, ये दोनों योग लेकर हम अपने सूत्र में इसे डालेंगे। सूत्र लगभग वही है, बल्कि ये पूरी तरह से पहले के जैसा ही सूत्र है। यहाँ आपने ए डाला 35, एफ डी डैश के कॉलम का योग डाला माइनस चौंतीस और एफ यानी मदों की कुल संख्या 70 से विभाजित किया, गुणा किया उस कॉमन वैल्यू से जिसे हमने डी डैश निकालने के लिए इस्तेमाल किया था, और हमें माध्य प्राप्त हुआ तीस दशमलव एक चार। आप देखें प्रत्यक्ष विधि में भी वही था और पद विचलन विधि में भी वही है, अर्थात विधि चाहे कोई भी हो माध्य वही प्राप्त होगा। आपको बस ये देखना है कि क्या आप प्रत्यक्ष रूप से जोड़ सकते हैं या गुणा कर सकते हैं, क्या आंकड़े सरल हैं, और यदि नहीं तो फिर आप आंकड़ों को सरल बनाने के लिए कल्पित माध्य या पद विचलन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बच्चों ये थे सरल या समांतर माध्य निकालने के विभिन्न तरीके। अब माध्य के विषय में एक विशेष प्रकार का माध्य और होता है जो हमें जान लेना चाहिए। इसे हम भारित माध्य या भारित समांतर माध्य भी कहते हैं। कई बार जब हम आंकड़ों को लेते हैं तो सभी आंकड़ों को एक समान जोड़कर विभाजित कर देने से यह होता है कि ऐसे आंकड़े या ऐसे मदें जो ज्यादा महत्वपूर्ण हो उनको वो महत्व नहीं मिल पाता। यदि हम चाहते हैं कि किसी एक विशेष प्रकार के मद या प्रेक्षण को ज्यादा महत्व दिया जाए, दूसरों को थोड़ा कम दिया जाए, तो ऐसे में इन प्रेक्षणों या मदों को भार या वेट प्रदान किए जाते हैं। तो इस स्थिति में माध्य की गणना कैसे होगी, आइए एक बार यहां भी देखें कि भारित माध्य के परिकलन में कभी-कभी विभिन्न मदों के लिए उनके महत्व के अनुसार भार निर्धारित करना महत्वपूर्ण होता है। उदाहरण के लिए यदि हम दो खाद्य पदार्थ आम और आलू की कीमतों का औसत निकालना चाहते हैं, ठीक है, मान लीजिए आम की कीमत P1 और आलू की कीमत P2 है। इनका समांतर माध्य तो हमने सीख लिया कि हम इनको जोड़ेंगे और इनकी संख्या यानी दो से विभाजित कर देंगे, यानी P1 plus P2 को दो से भाग कर देंगे। लेकिन यदि हम इनके महत्व के अनुसार इनको भार देना चाहें, यदि हम आलू की कीमत P2 में जो वृद्धि है उसको अधिक महत्व देना चाहते हैं, तो ऐसा करने के लिए हम उपभोक्ता के बजट में आम के भार को W1 यानी पहला भार और आलू के भार को W2 यानी दूसरा भार का नाम दे सकते हैं। यह भार कोई भी संख्या हो सकती है जो एक सांख्यिकीविद अपने इच्छा अनुसार या अपने अध्ययन अनुसार प्रदान करता है। भार मिल जाने के बाद हम कीमतों को या जो भी हमारे प्रेक्षण थे उनको उनके भारों से गुणा करते हैं। तो यहाँ पर हमें W1 और P1 को गुणा करना होगा। P1 पहले पदार्थ की कीमत और W1 उसका भार था। फिर W2 और P2 को गुणा करना होगा, जो कि दूसरे पदार्थ की कीमत और उसके भार का गुणा होगा। इन दोनों गुणा से प्राप्त उत्पादों को जोड़कर फिर हमें भारों के योग से उसे विभाजित करना होगा, यानी W1 plus W2 से विभाजित करना होगा। ऐसा करने से हमें हमारा भारित समांतर माध्य प्राप्त हो जाएगा। तो बच्चों, मैं आशा करता हूं कि आज के इस भाग में हमने माध्य पर जो ये विस्तार में चर्चा की और उसके विभिन्न विधियों को देखा, ये आप समझ पाए होंगे। समझने के बाद आप यह भी ध्यान रखें कि इस प्रकार के विषयों में जब तक आप उचित अभ्यास नहीं करेंगे तब तक आपको निपुणता प्राप्त नहीं होगी। तो इनको सीखने के बाद अपनी पुस्तक से इनका अभ्यास जरूर करें। इस अध्याय के अगले भाग में हम औसत के अन्य दो विधियों यानी माध्यिका और बहुलक पर चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।